अब आप इसको, ये शहबाज शरीफ क्यों बोल रहे हैं पीछे से? शहबाज भाई नो नो। अब China को इससे भी प्रॉब्लम है कि भारत, भारत के अंदर नेवल बेस क्यों बना रहा है। आप समझो, भारत जो है भारत के अंदर नेवल बेस क्यों बना रहा है, वहां पे चीनी मीनी चाऊ चाऊ को अंग विशेष में खुजली हो रही है। यानी कि आपको सिर्फ फौज से आपत्ति नहीं है, आपको भारत से आपत्ति है। अच्छा, इतना बड़ा पंगा Muizzu नहीं ले सकता, इसलिए Muizzu ने बोला ठीक है कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, ना आपकी ना हमारी, बीच वाला रास्ता ढूंढते हैं, हिंदुस्तानी तो रहेंगे वहां पे, Indians will be there, but इसने चाइनीज चटनी चाट ली, यानी कि खजूर इसने जेब में डाल दिया और इसने क्या वादा करा था, आप चिंता मत करो, जब मैं बनूंगा प्रेसिडेंट मैं इंडियंस को धक्के मार के निकाल दूंगा। उसने बोला वाह वाह Muizzu बेटा, तू ही अपनी डालेंगे, तू जा। तो Muizzu ने बोला ठीक है, अगर मैं China की डालेंगे। Muizzu आया घोड़े पे बैठ के जिहाद का नारा लगाते हुए। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं the Chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों, Maldives में अभी जो पॉलिटिक्स चल रही है और Maldives के अंदर और Maldives की वजह से जो लोकल एरिया में जियोपॉलिटिक्स चल रही है, उससे China बहुत परेशान हो गया है। आपको पता है कि China के डिप्लोमेट्स खुद कुछ नहीं कहते, they never say anything. पहले मैं आपको समझा दूं चाइनीज सिस्टम, फिर मैं आपको बताऊंगा Maldives में क्या खेला हो रहा है अभी। दोस्तों, China का सिस्टम यह है कि China को यह पता है दुनिया भर में मीडिया बड़ा स्ट्रांग है और दुनिया भर में, खास तौर से भारत में या फिर वेस्टर्न कंट्रीज में आप काफी हद तक देखेंगे, और भी कंट्रीज हैं जैसे जापान है, न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, यूरोप है, और जितनी भी वेस्टर्न कंट्रीज और हैं, वहां पे ज्यादातर मीडिया आजाद है। इसका फायदा China कैसे उठाता है? China कहता है साहब जैसे तुम्हारा मीडिया आजाद है वैसे हमारा मीडिया आजाद है। जबकि fact of the matter is China में इवन एक सिंगल ट्विटर हैंडल भी आजाद नहीं है, क्योंकि ट्विटर अलाउड नहीं है जब तक कोई कसम खा के ये ना बोल दे कि मैं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China का बिल्कुल लॉयल हूं, बिल्कुल वफादार हूं और मेरा एक सर्टन ओहदा है। China में ट्विटर हैंडल भी आप नहीं रख सकते दोस्तों। ये मैटर रखा China में। अब China ने क्या करा Maldives को लेके, ग्लोबल टाइम्स में एक एडिटोरियल छपा। ग्लोबल टाइम्स China का एक अखबार है और उसका वो chinese communist party का माउथपीस है दोस्तों। वो जो ग्लोबल टाइम्स है वो chinese communist party के बयान सामने लेकर आता है। China को यह मौका देता है कि China बोले यार मीडिया की जो मर्जी मीडिया लिखे, जैसा मीडिया और कंट्रीज में लिखता है वैसे China में लिखता है। लेकिन सबको एक बात पता है कि ग्लोबल टाइम्स इसका माउथपीस है। जो chinese communist party China की सरकार चाहेगी वही चीज ग्लोबल टाइम्स बोलेगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं ग्लोबल टाइम्स ने भारत को लेकर क्या बोला है। तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों, पहला पॉइंट वो कहते हैं कि indian navy ने जो Maldives के आसपास बेस बनाया है वो India का स्टेप्ड अप प्रेजेंस है in the Indian Ocean region. Bharat चाहता है कि भारत का एक एनहांस्ड प्रेजेंस, एक बहुत बढ़ के प्रेजेंस हो Indian Ocean. ओ भाई, जो भारत बना रहा है बेस, वो किसी और देश में थोड़ा बना रहा है, अपने देश में बना रहा है। अब China को इससे भी प्रॉब्लम है कि भारत, भारत के अंदर नेवल बेस क्यों बना रहा है। आप समझो, भारत जो है भारत के अंदर नेवल बेस क्यों बना रहा है, वहां पे चीनी मीनी चाऊ चाऊ को अंग विशेष में खुजली हो रही है। दूसरा पॉइंट यह है दोस्तों, चाइनीज अखबार जो ग्लोबल टाइम्स कह रहा है कि जब से Maldives ने भारत को बोला है अपने ट्रूप्स हटाओ, तब से भारत कहता है कि भाई भारत की जो हेजोमोनिक मेंटालिटी है, यानी कि कब्जा करने वाली मेंटालिटी कि हम ही बॉस हैं सबके, एक हेजेमनी कायम करने वाली, और neighborhood first strategy. ये देखो, ये China झूठ बोल रहा है। पहली बात तो ये चाइनीज जो है, चीनी मीनी चाऊ चाऊ, ये क्यों झूठ बोलते हैं? 78 बंदे थे भारत के, जो कि अब हट रहे हैं वहां से, 78 बंदे थे, उसको कह रहा है indian troops, पता नहीं जैसे India ने एक स्ट्राइक कोर खड़ा कर दिया हो Maldives के अंदर, ऐसे ऐसे झूठ। Point number two. Point number three, analyst suggest, analyst, ये कौन से एनालिस्ट हैं किसी को नहीं पता, एनालिस्ट सजेस्ट करते हैं कि India का जो एक्शन है ये Maldives को पनिश करने के लिए है और China का इन्फ्लुएंस कम करने के लिए है। भारत कैसे पनिश करेगा Maldives को? भारत अपने इलाके में नेवल बेस बना रहा है तो भारत Maldives को पनिश कर रहा है, क्यों भाई? कल भारत ऑब्जेक्ट करने लगे कि China ने चिंग चोंग शहर में, पिंग पोंग शहर में, डिंग डोंग शहर में नेवल बेस क्यों बनाया China के अंदर? क्या भारत भी प्रोटेस्ट करे? भारत नहीं कर सकता, वो China का इलाका है, China कुछ करे आग लगा दो मेरी तरफ से, will be happy, set fire to it. हमारा क्या लेना देना यार, हम अपने मुल्क में बेस बना रहे हैं, उससे China को बड़ी अंग विशेष में खुजली हो रही है। The new base will enhance India's operational surveillance and give it a stronger foothold in area to monitor military and commercial activities. क्या दिक्कत है इसमें? हम तो करेंगे भाई, हमारा इलाका है, स्ट्रॉन्ग फुटहोल्ड अपने। कल आप बोलो कि जी मेरी जमीन है, मैं इस पर घर नहीं बना सकता, चोर कहीं के। बेसिकली क्या है कि जो carrot and stick approach है भारत की, जो कैरेट और स्टिक वाली अप्रोच है भारत की, इससे insecurity अमंग इट्स neighbours जो है वो बढ़ जाएगी और भारत में और उनके पड़ोसियों में फासला कर देगी, ये China बोल रहा है। तो देखिए दोस्तों, China अपने मीडिया का किस प्रकार से इस्तेमाल करता है धीरे धीरे जहर बोने में, जो जहर के बीज बोता है China, जो डिसइंफॉर्मेशन और मिसइंफॉर्मेशन के बीज बोता है, जो China दुनिया को बताने की कोशिश करता है कि यार भारत अपने ही एरिया में एक बेस बना रहा है, इसका मतलब भारत की अपने नेबर से नहीं बन रही। अब इस ग्लोबल, उसको पता है कि ग्लोबल टाइम तो है, चाइनीज तो अंग्रेजी पढ़ नहीं पाते, ठीक है, चाइनीज जो है चाइनीज के अलावा कुछ नहीं पढ़ पाते, तो क्यों इन्होंने इंग्लिश अखबार खोला है जबकि कोई इसकी रीडरशिप है ही नहीं? इन्होंने खास तौर से इंग्लिश अखबार इसलिए खोला है क्योंकि दुनिया भर चाइनीज नहीं आती दुनिया को, तो दुनिया ओपिनियन कैसे बनाएंगे, अपनी राय कैसे कायम करेगी? ग्लोबल टाइम्स पढ़ो, ग्लोबल टाइम्स पढ़ के दुनिया भर को बताओ कि यार China क्या सोचता है इस मामले में।
ये China का एक इंफॉर्मेशन वॉरफेयर का प्लेटफॉर्म है दोस्तों। China का यह कहना है कि जब China Maldives के साथ हाथ मिलाता है तो किसी third party को यह टारगेट नहीं करता। यह बात बिल्कुल झूठ है। यह भारत को टारगेट करने का पूरा पक्का प्लान है। अब मैं बताता हूं क्यों। ये इसलिए भारत को टारगेट करने का प्लान है दोस्तों, क्योंकि यह बात कहां से आई कि भारत के ट्रूप्स हटाओ। मैं ये जानना चाहता हूं यह मैटर आया कहां से? यह मैटर आया क्योंकि China ने अपने पिछलग्गू मोहम्मद Muizzu को यह बोला कि देख Muizzu, तू हमारी रोटी भी खा चुका है, हमारी बोटी भी खा चुका है, ठीक है, तू हमारा कर्जदार बन चुका है, अब जाके तू भौंक। China का पुराना सिंपल सा फंडा जो पाकिस्तान के साथ यूज करता है वो Maldives के साथ यूज कर रहा है। पुराना फंडा क्या है? अच्छा बेटा कुत्ता भी मैं पालूं भौंकू भी ना, ना, not at all. जब हमने मोहम्मद Muizzu पाल रखा है तो ये भौंकेगा, ये काटेगा, तो शुरू हो जा। तो उसने भवो करना शुरू कर दिया। तो बोला कि इंडियन ट्रूप्स हटाओ, इंडियन ट्रूप्स हटाओ। टोटल अठहत्तर थे। India ने बोला ठीक है, अगर तुम्हें इतना खुजली कर रहे हैं ट्रूप्स तो हम दूसरे सिविलियन डाल देते हैं। अब इसके पास कोई काउंटर आर्ग्यूमेंट नहीं है। मोहम्मद Muizzu के पास क्या काउंटर आर्ग्यूमेंट है? भारत ने यह बोला कि हमारे अठहत्तर बंदे हैं वहां पे, टोटल अठहत्तर। अगर आपको यह प्रॉब्लम है कि ये भारतीय नौसेना के हैं तो कोई बात नहीं, हम इनको देते हैं हटा और इनकी जगह हम सिविलियन। देखो इंडियंस तो वहां पे रहेंगे, इंडियंस वहां पे रहेंगे। या तो Maldives खुल के बोले कि साहब हमें हिंदुस्तान की ही आवश्यकता नहीं है, सारे के सारे इंडियंस वहां से चले जाओ। या तो ऐसा बोल ले। अगर ये ऐसा बोलता है, अगर Maldives ऐसा बोलता है, फिर मैटर कहीं और चला जाएगा। यानी कि आपको सिर्फ फौज से आपत्ति नहीं है, आपको भारत से आपत्ति है। अच्छा, इतना बड़ा पंगा Muizzu नहीं ले सकता, इसलिए Muizzu ने बोला ठीक है कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, ना आपकी ना हमारी, बीच वाला रास्ता ढूंढते हैं, हिंदुस्तानी तो रहेंगे वहां पे, Indians will be there, but वहां पे जो इंडियंस रहेंगे वो सिविलियंस रहेंगे। हमने बोला ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हर एक हिंदुस्तानी वर्दी पहना हो या बिना वर्दी के, वो पेट्रियोटिक इंडियन है और वो India के जो इंटरेस्ट्स हैं, India के इंटरेस्ट्स वो हर समय सर्वोपरि रखेगा, तो it does not matter to us. ठीक है, वहां पे सिविलियंस चलेगा, not a problem. अच्छा जी, ये बात जो है, ये China का जो रिसर्च शिप है जब से Maldives में गया है तब से Maldives में दोस्तों एक और हरारत आ गई है और एक साइन करा है। जैसा मैंने कल भी आपको बताया था कि China और Maldives ने एक डिफेंस का पैक्ट साइन करा है कि China ने बोला है कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको डिफेंस का सामान देंगे, डिफेंस का आपका प्रोफाइल बढ़ाएंगे। और Maldives को ऐसी बात करिए, मैं तो सिर्फ Maldives वालों को एक ही बात कहता हूं कि China का मुफ्त का चूरन खाने के बाद पाकिस्तान का क्या हाल हुआ आपको पता है, श्रीलंका का क्या हाल हुआ है आपको पता है, और बीस पच्चीस अफ्रीकन देशों का क्या हाल हुआ यह बात आपको पता है।
You know that, you know that absolutely well. China का जिसने चूरन खाया, China की जिसने चटनी चाटी, उसका क्या हाल होता है एवरीबॉडी नोज। वही हाल Maldives का हो रहा है। अच्छा, Maldives में भी दोस्तों पॉलिटिक्स ये चल रही है कि Maldives में दो मेन ऑपोजिशन पार्टी हैं, एक तो है द डेमोक्रेट्स और एक है मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी। मैं फिर से बताता हूं, एक है द डेमोक्रेट्स एक पार्टी है और मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी दूसरी पार्टी है, और दोनों ने यह प्रण ले लिया है, ये अपने आप से वादा कर लिया है कि Muizzu को टपकाना है। अब ये Muizzu को टपकाने के लिए लगे हुए हैं। बीच में China ने पैसे वैसे खिलाए, मामला थोड़ा सा शांत करा वहां पे, लेकिन मामला फिर उभरेगा। और मैं आपको आज बता रहा हूं, आज 2024 है, 2026 दिसंबर से पहले पहले Muizzu निपट जाएगा। When I से निपट जाएगा, गलत मत समझना, पावर से निपट जाएगा, ठीक है। मैं तो कुछ बोलता हूं, लोग अलग ही उसका मतलब निकाल लेते हैं, I don't mean that. मेरा ये कहने का मतलब है कि Muizzu जो है पावर से हट जाएगा 2026 दिसंबर 31 से पहले पहले, ठीक है। ये जाएगा, ये ये ज्यादा देर नहीं टिक पाएगा वहां पे, मुश्किल से दो ढाई साल का इसका और टेन्योर है। अच्छा जी, वहां पे दोस्तों फिर Muizzu ने बकवास कर ली। Muizzu बार बार अपने चाइनीज मालिकों को यह समझा रहा है कि मैं तुमसे बड़ा लॉयल हूं, जिसको कहते हैं ना शाह से ज्यादा शाह के वफादार। यह चक्कर हो रहा है Muizzu के साथ, शाह से ज्यादा शाह के वफादार। अब देखो जी, मोहम्मद Muizzu ने बोला है कि no Indian military personnel including those in civilian in clothing will be present after tenth of May. ये क्या कहने की जरूरत है? एक बार देखो ना, ये बार बार अपने चाइनीज मालिकों के सामने भौंक रहा है और दुम हिला रहा है। और Muizzu का एक ही मैटर है कि किसी तरीके से मैं अपने चाइनीज मालिकों को खुश कर दूं। अब चाइनीज मालिक तो इसके खुश हो नहीं रहे इससे, क्योंकि ये जो इसने बोला था कि मैं इंडियंस को हटा दूंगा, इसने वो इसने प्रॉमिस करा था China से और इसने चूरन चाट लिया, इसने चाइनीज चटनी चाट ली, यानी कि खजूर इसने जेब में डाल दिया। और इसने क्या वादा करा था, आप चिंता मत करो, जब मैं बनूंगा प्रेसिडेंट मैं इंडियंस को धक्के मार के निकाल दूंगा। उसने बोला वाह वाह Muizzu बेटा, तू ही अपनी डालेंगे, तू जा। तो Muizzu ने बोला ठीक है, अगर मैं China की डालेंगे। Muizzu आया घोड़े पे बैठ के जिहाद का नारा लगाते हुए। यहां पे बाकी जो ऑपोजिशन पार्टीज वाले हैं उन्होंने बोला तू पागल वागल है क्या, तू पागल है, एक बात बता, जब तुझे इमरजेंसी होती है, जब Maldives में इमरजेंसी होती है, कौन आता है सबसे पहले? India. जब हमारे पास पानी नहीं था पीने को, किसने पानी भेजा? India. जब हमारे पास खाना नहीं था खाने को, किसने खाना भेजा? India. जब हम कोविड से मार खा रहे थे तो किसने वैक्सीन भेजी? India. जब हमारे पास पैसे नहीं थे तो किसने पैसे भेजे? India. आज की तारीख में तू कह रहा है India को निकाल दे। ये Maldives के ऑपोजिशन पार्टी वालों ने इससे पूछा, तो ये वापस गया China. जब ये वापस गया China, इसने अपने मालिकों से बोला, मालिक ने बोला कि ठीक है, पहले बात करने से पहले भौंक और पूछ ला। तो इसने भाव भाव करा और इसने अपनी टेल वैग करी।
फिर उसने बोला हाँ बोल Muizzu बेटा, क्या चाह रहा है तू? कह रहा सर ये तो मना कर रहे हैं, ये तो मना कर रहे हैं कि तुम इंडियंस को नहीं निकाल सकते। कह रहे हैं इनके मना करने ना करने से क्या होता है, तू राष्ट्रपति है, तू प्रेसिडेंट है, तू हटा इनको, तूने वादा करा था, तूने चाइनीज चटनी चाटी है, तूने चाइनीज चूरन खाया है, खाया कि नहीं खाया? कह रहा साहब मैंने खाया है। जब तूने चाइनीज चटनी चाटी है और चाइनीज चूरन खाया है तो तू हटा इंडियंस को। अब इसके गले में फंस गई हड्डी दोस्तों, ये अंदर की खबर मैं आपको बता रहा हूं, इसके गले में फंस गई हड्डी, क्योंकि जैसे इसने इंडियंस को बोला कि हम आपके फौजियों को हटाना चाहते हैं, जो कि इसने China से वादा करा था कि हम आपके फौजियों को, आप अपने फौजी हटा दीजिए, ये बड़ा इसने मीडिया के सामने ये बकवास कर दी कि हम India के फौजियों को हटाते हैं। India ने बोला ठीक है। अब ये ठीक है के लिए तैयार नहीं था, ये ठीक है के लिए तैयार नहीं था। India ने बोला ठीक है, आपका देश है, आप एक काम करो, आपको फौजियों से प्रॉब्लम है। इसने बोला हाँ हमें भारत के फौजियों से प्रॉब्लम है। इसने बोला ठीक है हम सिविलियन डाल देते हैं, सिविलियन से तो प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको समझ में नहीं आया। अब China इसको कह रहा है कि तुम किसी तरीके से, किसी तरीके से इन सिविलियंस को भी हटाओ जो फौजियों की जगह आ रहे हैं, और वो सिविलियंस हैं एक्चुअली। अब ये हटा नहीं पा रहा क्योंकि किस मुंह से, बेसिकली China Maldives से ये कह रहा है कि तुम भारत से अपने राजनयिक लेवल पे यानी कि डिप्लोमेटिक लेवल पे सारे रिश्ते काट दो। That is what China wants. ये कर नहीं पा रहा क्योंकि इसकी मजबूरी है, क्योंकि इसके जो ऑपोजिशन वाले लीडर्स हैं वो इसके गली, गले की हड्डी का फांस बन गए। अब ना उगला जा रहा ना निगला जा रहा। Now Muizzu is caught between a rock and a hard place दोस्तों, ये बेचारा गया है फंस। मैं आपको एक और बात बताता हूं बड़ी इंटरेस्टिंग। अब दोस्तों China इसके ऊपर डाल रहा है प्रेशर, और बहुत ज्यादा प्रेशर कि इंडियंस को निकालो। अब मैंने जैसा आपको बताया इंडियंस को तो निकाल नहीं सकता वहां से। इसने बोला वर्दी वाले चले जाओ, भारत ने बोला सिविलियंस भेज देते हैं, China चाहता है सिविलियंस। मैं ये सब समझा चुका हूं आपको। अब स्टोरी पता है सबसे इंटरेस्टिंग क्या आ रही है, ये China को खुश करने के लिए बार बार China को कम्युनिकेशन दे रहा है मीडिया से कि चाहे वो फौजी सिविलियन ड्रेस में क्यों ना हो, वो फौजी Maldives की जमीन पे नहीं रहेगा। तो India ने बोला फौजी है ही नहीं वो, तुम क्यों बार बार एक चीज रिपीट कर रहे हो पागलों की तरह, जैसे पागल होते हैं ना दिमाग से पैदल, वो बार बार एक चीज रिपीट करते रहते हैं, बार बार एक चीज रिपीट करते रहते हैं। तो बोला कि भाई ये तो सिविलियंस हैं हमारे, they are not फौजीज, they are civilians, आप चेक कर लो। अब इसको समझ में नहीं आ रहा क्या करें। China वहां से प्रेशर डाल रहा है, तूने चटनी चाटी है, तूने चूरन खाया है, ये कह रहा है मैं नहीं निकाल सकता। फिर वो कह रहा है तूने चटनी चाटी है, चूरन खाया है, ये कह रहा है साहब मैं इंडियंस को नहीं निकाल सकता। फिर वो कह रहा है तूने चटनी चाटी है, चूरन खाया। क्या करे, चटनी तो चाटी है, चूरन तो खाया है, China का पैसा लिया है Muizzu ने। अब गया Muizzu फंस। ये देखो जी, Muizzu's anti-India stance propelled him to power last year and he promptly demanded the removal of Indian personnel. ठीक है जी, अब इसने श्रीलंका के साथ मेडिकल इवैक्यूएशन फ्लाइट्स का भी तय कर लिया, इसने सारा कुछ कर लिया, ठीक है जी, सारा कुछ कर लिया, बट इसको यह समझ में नहीं आ रहा कि इसको, क्योंकि देखिए China बहुत दूर है उससे, China Maldives से हजारों किलोमीटर दूर है, India बगल में है सामने, India जो है Maldives के ये सामने रहा India. आप अगर India से जाओगे फ्लाइट पकड़ के 45 मिनट एक घंटे में पहुंच जाओगे, ये बगल में रहा India यार, ये Maldives, it's a neighbouring country. अब ये क्या करे, ये बेचारा फंस गया है। Maldives' strategic location in the Indian Ocean region and its proximity to India make it a key maritime neighbor with significant implications for regional security and cooperation initiatives like Sagar and the neighborhood first policy. इससे China, अब China देखिए दोस्तों, ज्योग्राफी के साथ तो लड़ नहीं सकता, China जो है भूगोल के साथ लड़ नहीं सकता, और China कोशिश कर रहा है कि भूगोल के साथ लड़े किसी तरीके से। China कोशिश कर रहा है कि Maldives वाले जो है ना किसी भी सूरत में ये हमारे पकड़ में आ जाए एक बार, और ये India को बिल्कुल ब्लैकआउट करते। तो ये कह रहा है कि तुम्हें डिफेंस चाहिए ना, कोई बात नहीं हम फ्री में देंगे, तुम्हें पैसा चाहिए कोई बात नहीं हम फ्री में देंगे, तुम्हें एम्बुलेंसेस चाहिए कोई बात नहीं हम फ्री में देंगे, तुम बताओ तुम्हें चाहिए क्या, तुम्हें क्या चाहिए, तुम अपना मुंह खोलो, China तुम्हें वो चीज दे देगा। इसकी जीभ लपलपा रही है, ठीक है, इसकी जीभ लपलपा रही है मोहम्मद Muizzu की। अब क्योंकि इसकी जीभ लपलपा रही है, चाह रहा है China से सब कुछ ले ले, क्योंकि इसको भी फिर खजूर मिलेंगे। लेकिन इसके ऑपोजिशन वाले जो कि प्रो India पार्टीज हैं वो मना कर रही हैं, वो कह रही है नहीं ऐसा हम तुम्हें करने नहीं देंगे। तो he is caught between a rock and a hard place. दोस्तों ये टोटल मैटर आज का है जो कि बुरी तरीके से फंसा हुआ है। China पूरी कोशिश कर रहा है, पूरी China जोर लगा रहा है किसी तरीके से भारत को वहां से निकाल दें, लेकिन भारत वहां से निकलने का नाम नहीं ले रहा है। और भारत कह रहा है कि भैया तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए, तुम चाहते हो ना फौजी नहीं हो, तुमने ये बोला था फौजी नहीं हो, यही बोला था, हाँ साहब हमने ये बोला था, ठीक है सिविलियन आ जाएंगे। अब ये गेम तो उसने सोचा नहीं था, या तो खुल के बोले कि यहां पे इंडियंस रहेंगे ही नहीं, there will be no Indians in Maldives, या तो ये बोले। फिर अगर सिविलियन से प्रॉब्लम है, फिर वहां पे ताज का होटल है Maldives में, वहां पे इंडियंस की करोड़ों रुपए का वहां पे इन्वेस्टमेंट है, फिर वो भी हटेगा। फिर जब हटेगा तो फिर सब हटेगा। एक लेवल तक आपने बोल दिया फौजी नहीं चाहिए यहां पे, हमें आपकी बात अच्छी नहीं लगी लेकिन समझ में आ गई, कोई बात नहीं, that's okay. अगर इससे ज्यादा बढ़ाना है फिर बताओ कितना मैटर को बढ़ाना है, कितना आगे ले जाना है, ये समझा दो, हम उसी तरीके से काम कर लेंगे। दोस्तों यहां पे होता है वीडियो खत्म। अब हम आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स पर। तो दोस्तों पहला सवाल जो है ये है मनीष दीक्षित जी का। जय हिंद सर। जय हिंद मनीष जी। हम गवर्नमेंट वर्कर्स की क्वालिटी ऑफ वर्क कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, हमें क्यों नहीं दिखता innovation from our people and we have to purchase technologies from outside. देखिए ना, ऐसा है कि एक जमाने में इंपोर्ट आसान था हमारे लिए, सब लोगों के कमीशन फिक्स थे। तो जब आप कहते हैं कि भारत के अंदर ही आप कोई चीज बनाओ तो फिर कमीशन उसके बंद हो जाते हैं।
कमीशन उसके बंद हो जाते हैं। तो सरकार ने सबसे पहले यह बोला कि आत्मनिर्भर भारत के तहत खुद बनाओ हर चीज, इनोवेशन करो, आर एन डी में मोटा पैसा लगाओ, तो वो चल रहा है। और जो भी और खासतौर से हथियार वथियार जो भी आ रहे हैं वो लिमिटेड आ रहे हैं, जो इमरजेंसी परचेसेस वो बाहर से आ रही हैं, बाकी सब का सब इकोसिस्टम भारत में क्रिएट हो रहा है। इतने सालों से नहीं हुआ, अब कर रहा है। ये मनीष जी इसका सही आंसर है। अभिषेक राव जी कहते हैं जय हिंद सर, मैं आपका रेगुलर व्यूअर हूं, बहुत बहुत धन्यवाद है अभिषेक जी, और जय हिंद आपको भी। Woke culture has spread a lot in foreign countries, especially in the West. Is this culture becoming a threat to the world? ये वोक कल्चर बेसिकली स्टूपिडिटी और कुछ नहीं है। This is an impractical culture. There are people who have this sense of entitlement, ठीक है, कि ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए, राइट। देखो मैं आपको बताता हूं कि ह्यूमन रेस टॉप पे कैसे गई। शेर जो है हमसे ज्यादा ताकतवर है, हाथी हमसे ज्यादा ताकतवर है। मैं आपको एक पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूं, हो सकता है मैं बिल्कुल गलत ही बोल रहा हूं, लेकिन ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। पूरे ह्यूमन जो एवोल्यूशन है उसमें से ह्यूमन बींग्स टॉप पे कैसे पहुंचे? इंटेलिजेंस की वजह से, कम्युनिकेशन की वजह से, और एक और चीज, we are the most vicious and the most aggressive of all animals. जितना इंसान खतरनाक है ना, उतना शेर, सांप, बिच्छू, चीता, ये सब इतने खतरनाक नहीं है जितना इंसान खतरनाक है। जानवर तभी शिकार करता है जब जानवर को भूख लगती है। इंसान मजे के लिए, वर्चस्व के लिए और दस और चीजों के लिए शिकार करता है, जबकि उसको खून ना बहाना पड़े। हमें समझना पड़ेगा, हमें अपना ट्रू नेचर एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि ये काम अच्छे हैं, ये काम बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, मैं वायलेंस को सपोर्ट नहीं करता, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अपने आप से झूठ बोल के, ये जो वो आपने वो कल्चर की बात करी, मैंने कल ही I think किसी एपिसोड में मेजरली राइट या CHANAKYA DIALOGUES में किसी में बोला था कि जो इंग्लैंड की एड्स जो चल रही हैं यूके की आर्मी की, आप कभी एड्स देखना, पता नहीं मुझे लगता है ये क्या आर्मी बना रहे हैं, एनजीओ बना रहे हैं। An army is suppose to be violence sanctioned by, you see, it's it's essentially a violent construct. कोई भी आर्मी होती है ये क्या करती है? You defend the country with violence. कोई भी आर्मी यही करती है। अब आप इसको, अब आप इसको, ये शहबाज शरीफ क्यों बोल रहे हैं पीछे से? शहबाज भाई नो नो, हाँ, ये जो वायलेंट कंस्ट्रक्ट होता है ह्यूमन साइकोलॉजी का ना, we can not ignore it. हम जितना इग्नोर करेंगे हम अपने आप से झूठ बोल रहे हैं। मैं इसको सपोर्ट नहीं करता, लेकिन ये बात है।
हिमांशु झा, जय श्री राम मेजर साहब, जय श्री राम हिमांशु जी। मैं नेपाल के जनकपुर से हूं और पढ़ रहा हूं कि इधर घर जैसा लगता है। If I die then only two country for me. Question, if Indian diplomacy in its hike but incident like Spanish woman rape case in Jharkhand will ruin it, not that much impact but isn't good for us. जय हिंद, जय नेपाल। आप जनकपुर से हैं, सीता मां के घर से हैं। हिमांशु झा जी, आपको नमन है, आपको प्रणाम है। ये जो झारखंड में रेप केस हुआ स्पेनिश वुमेन के साथ, मैं आपको बता रहा हूं इसमें चक्कर क्या है। मीडिया दस चीजें बोलेगी, ठीक है ना। मैं आपको major gaurav arya का पॉइंट ऑफ व्यू, जब तक आप ये जो रेपिस्ट है ना, और भारत में रेप क्यों होता है, क्योंकि द लॉ इज, मैं आपको दिल की बात बता रहा हूं, या the law is against women in this case. मैं आपको बताता हूं इसकी जड़ यही है। उसने रेप क्यों करा? उसने इसलिए करा क्योंकि उसके मन में डर नहीं है। उसको पता है कोई भी वकील उसको निकाल लेगा कुछ समय के बाद। जब तक आप डेथ पनिशमेंट नहीं लाएंगे रेप के लिए, क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन के लिए आप डेथ पनिशमेंट नहीं लाएंगे, नॉट लाइफ इंप्रिजनमेंट, डेथ। जब तक आप फांसी पर नहीं टांगेंगे सरेआम, ये चीज नहीं बंद होने वाली। हम कहते हैं कि एजुकेट करो घर में, अरे एजुकेट करते करते पता नहीं कितनी और वुमेन के साथ ये अत्याचार हो चुका होगा। Education at home is a very long term program, वो भी साथ में चलना चाहिए। But you should be absolutely ruthless यार when it comes to rape. बात ये नहीं है कि वुमेन स्पेनिश है या इंडियन है, that is not the case. The case is that you can't mistreat a woman. If you mistreat a woman there have to be very very severe consequences. और कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे हों कि किसी की आत्मा कांप जाए कि ये कर क्या दिया इस आदमी ने, और यार कान पकड़ लो, कभी इस डायरेक्शन में सोचना भी मत, तब जाके ठीक होगा। आप ऐसे कैसे किसी औरत को हाथ लगा सकते हैं यार? रेप तो बहुत बड़ी चीज है। How can you do that? And what kind of a man disrespects women? मुझे तो आज तक ये समझ में नहीं आया। What kind of a man will do this यार? कोई मर्द का बच्चा ऐसा काम नहीं करता। True man is a man who respects women, and these guys they should be shot यार। इनको पकड़ के निपटाओ। यूपी पुलिस बिल्कुल ठीक करती है इन लोगों के साथ। That is the program you should have. UP में ये सब झेलना वेलना बंद कर दिया। अब जो ये काम करता है ना, उसकी गाड़ी पलटती है उत्तर प्रदेश में। ये तभी ठीक होंगे, बिकॉज यू सी, मैं I don't have any words to describe it, but मैं सिर्फ एक बात बोल सकता हूं कि if you disrespect women in any manner, rape तो बहुत अल्टीमेट चीज हो गई, बहुत बड़ी चीज हो गई। If you disrespect women in any manner then you not a man यार, then you bloody well go home and sit at home. फिर तुम मर्द के बच्चे नहीं हो यार, अगर तुम औरतों के खिलाफ ऐसा करते हो ना, then you have no business breathing the same air as I do.
अच्छा जी, पीएचडी मीडिया, ओ शाबाश। Sir, Chinese navy Indian ocean में एक्टिव रहती है, पर indian navy क्यों साउथ चाइना सी पे एक्टिव नहीं रहती ताकि China पे प्रेशर बने? Sir, love from Assam, lots of love. अच्छा, पहली बात तो यह कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि Chinese navy Indian ocean region में एक्टिव है लेकिन India साउथ चाइना सी के आसपास एक्टिव नहीं है? आपको ऐसा क्यों लगता है? हमारा जो पूरा का पूरा ईस्टर्न सी बोर्ड है वो कर क्या रहा है? आप सोचिए, पूरा जो क्वाड है जिसका भारत हिस्सा है वो कर क्या रहा है? Sir, Indian navy is very much active. क्यों China को खुजली हो रही है इतनी? क्यों ग्लोबल टाइम्स में लंबे लंबे एडिटोरियल छप रहे हैं? It is because of this खाज खुजली that the Indian Navy is doing. अगर चाइनीज नेवी किसी से डरती है तो indian navy से डरती है, और ये बात तय है बिकॉज indian navy के पास वो सलाहियत है, वो कैपेबिलिटी है कि चुटकी बजाते ही China की ग्लोबल ट्रेड वो ब्लॉक कर सकता है। आप पढ़िएगा, इंटरनेट पे जाइए और पढ़िए about the famous Malacca choke. यहां से पकड़ के China टक धीरे से। वेदांत शर्मा जी कहते हैं कि I don't understand why countries like Maldives take money from China, though it will hamper their economy in the future and due to the corrupt leaders. What happened in Sri Lanka, no big country trusts China. देखिए, मैं आपको बताता हूं China किन कंट्रीज को पैसा देता है, खास तौर से श्रीलंका ले लो, पाकिस्तान ले लो, Maldives ले लो, किसी भी कंट्री को China पैसा दे रहा है, वो क्यों दे रहा है? China हर समय छोटे देशों को पैसा देता है। तीन चीजें होनी चाहिए अगर आपको China से China का चूरन चखना है तो। Number one, small country. Number two, political instability. Number three, corrupt elite. ये अगर तीन चीजें होंगी, China सूंघ सूंघ के शिकारी कुत्ते की तरह आपके दरवाजे पर आ जाएगा। अगर आपका मुल्क छोटा है, अगर आपके यहां पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और आपके यहां करप्ट एलीट है, तो China आएगा। ये तीनों देख लीजिए। श्रीलंका में पहले राजपक्षा की सरकार थी जो, उसको देख लीजिए। पाकिस्तान में तो पेरिनियल प्रॉब्लम है करप्शन की और ये सब, तो वहां पे तो उनके, उनके जो हड्डी के गुद्दे के अंदर करप्शन भरा हुआ है पाकिस्तानियों के, तो that's a separate case. Mohamed Muizzu, ये सारी की सारी छोटे, चाहे श्रीलंका ले लो, चाहे आप Maldives ले लो, चाहे आप एक हद तक नेपाल ले लो, चाहे एक हद तक आप पाकिस्तान तो पूरे हद तक ले लो, और भी कंट्रीज ले लो आप पूरी, आपको एक कॉमन फैक्टर दिखेगा, and that common factor is small country, political instability and a corrupt elite. तो दोस्तों यहां पे आज का वीडियो होता है खत्म। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।